बॉलीवुड में ज़्यादातर अभिनेत्रियों का करियर शादी के बाद खत्म हो जाता है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी एक्ट्रेस के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनका फिल्मी करियर शादी के बाद ही शुरू हो गया था। अपनी डेब्यू फ़िल्म से इस एक्ट्रेस ने कुछ ऐसा भी किया जो कई दिनों तक चर्चा में रहा। हम बात कर रहे हैं तृणमूल कांग्रेस से सांसद रह चुकी मुनमुन सेन के बारे में। मुनमुन सेन का जन्म 28 मार्च 1978 में कोलकाता के एक हिंदू परिवार में हुआ। उनके पिता का नाम दीबानाथ सेन और माता बंगाल की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री सुचित्रा सेन थी। इनके पिता कोलकाता के बालीगंज के एक बहुत रईस और व्यापारी परिवार से आते थे। इनके दादा दीनानाथ सेन त्रिपुरा की सरकार में मंत्री हुआ करते थे। विदेश में पढ़ाई। मुनमुन की शुरुआती पढ़ाई लिखाई लोरेटो कॉन्वेंट शिलोंग में और बाद में इन्होंने लोरेटो हाउस कोलकाता में दाखिला लिया। अपनी स्नातक की डिग्री हासिल करने के लिए मुनमुन ने लंदन का रास्ता अख्तियार किया और वहाँ के समरविल कॉलेज ऑक्सफोर्ड में दाखिला लिया। शायद उन्हें अपने देश से ज़्यादा प्यार था, इसलिए वे फिर अपने देश लौट कर आए और स्नातकोत्तर की डिग्री जाधवपुर यूनिवर्सिटी से ही हासिल की। डीएनए में एक्टिंग। मुनमुन की माँ सुचित्रा सेन का भारतीय सिनेमा में बहुत बड़ा नाम रहा है। जब मुनमुन छोटी थी, तब वह अपनी माँ के साथ उनकी फ़िल्मों की शूटिंग देखने जाया करती थी। अपनी माँ को काम करते देखना उन्हें बहुत अच्छा लगता था। लोग उनकी माँ की काम की तारीफ़ भी बहुत किया करते थे, इसलिए मुनमुन भी अभिनय करने की जिद करती थी। पेंटिंग का शौक। मुनमुन पढ़ाई में तो होशियार थी ही, साथ ही उनकी कला में भी उतनी ही रुचि थी। अपनी पढ़ाई ख़त्म करने के बाद उन्होंने चित्रकारी करने का हुनर सीखा। सिखाने वाला कोई और नहीं, बल्कि खुद एक महान चित्रकार जैमिनी राय थे। इसके बाद तो उन्हें चित्रकारी की ऐसी लत लगी कि अक्सर सारे सारे दिन में पेंटिंग ही किया करती थी। उन्हें पुरानी वस्तुएँ इकट्ठा करने का भी बहुत शौक था। सरकारी स्कूल में शिक्षिका बनी। उन्होंने अपना ज्ञान सिर्फ़ अपने तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि उन्होंने बालीगंज के एक सरकारी स्कूल में बच्चों को पढ़ाना भी शुरू किया। वह बच्चों को अंग्रेज़ी की शिक्षा दिया करती थी। इसके बाद उन्होंने फ़िल्म की तकनीकियाँ सिखाने वाले स्कूल चित्रबानी में छात्रों को ग्राफिक्स करना भी सिखाया। इसके साथ ही वे समाज सेवा में भी बहुत व्यस्त रहती थी। शादी के बाद की फ़िल्मों में एंट्री। साल उन्नीस सौ अठहत्तर में मुनमुन की शादी देव वर्मा से हुई थी। वह राजघराने से ताल्लुक़ रखते थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि शादी के बाद मुनमुन ने एक्टिंग में अपना डेब्यू किया। साल उन्नीस सौ चौरासी में आई फ़िल्म अंदर बाहर से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। फ़िल्म भले ही कुछ खास कमाल ना दिखा सकी हो, लेकिन हर ओर मुनमुन की चर्चा ज़रूर होने लगी। दरअसल अपनी पहली फ़िल्म में मुनमुन ने जमकर बोल्ड सीन दिए, जिसकी वजह से काफ़ी हंगामा भी हुआ। अस्सी के दशक में वह अपने ग्लैमरस अंदाज की वजह से काफ़ी फ़ेमस हुई। मुनमुन ने हिंदी सिनेमा की धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित के साथ भी फ़िल्म हंड्रेड डेज़ में काम किया। उन्होंने मुसाफिर, मोहब्बत की कसम, शीशा, प्यार की जीत, मजनू, वो फिर आएगी, पत्थर के इंसान, विष कन्या, वक्त का बादशाह, जख्मी दिल और भी कई फ़िल्मों में अभिनय किया। उन दिनों वे फ़िल्मों में बहुत व्यस्त हुआ करती थी। उन्हें कोलकाता और मुंबई के बीच में बहुत चक्कर लगाने पड़ते थे, क्योंकि मुनमुन सिर्फ़ हिंदी फ़िल्मों में ही नहीं, बल्कि बंगाली, मराठी, मलयालम, कन्नड़, तमिल और तेलुगु भाषाओं की फ़िल्मों में भी बराबर काम कर रही थी। पूरे करियर में सिर्फ़ एक अवार्ड। मुनमुन सेन ने तेलुगु भाषा की सिर्फ़ दो ही फ़िल्मों सिरी वेनेला और मंजू में काम किया। इनमें से सिरी वेनेला में बेहतरीन अदाकारी पेश करने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार ने मुनमुन सेन को सहायक कलाकार के नंदी अवार्ड से नवाजा गया। यही वो इकलौता पुरस्कार है जो इन्हें उनके फिल्मी करियर के दौरान उनके काम के लिए मिला। इसके अलावा वे कला केंद्र स्क्रीन अवार्ड, भारत निर्माण अवार्ड और कलाकार अवार्ड भी जीत चुकी हैं। मुनमुन सेन का राजनीतिक सफ़र। अभिनेत्री मुनमुन सेन मार्च 2014 में तृणमूल कांग्रेस में शामिल होकर राजनीति में एंट्री ली। इसी साल उन्होंने टीएमसी के टिकट पर पश्चिम बंगाल की बांकुरा लोकसभा सीट से चुनाव जीतकर सुर्खियाँ बटोरी। दरअसल उन्होंने सीपीआई के नौ बार के सांसद वासुदेव आचार्य को हराया। साल 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में उन्हें भाजपा प्रत्याशी बाबुल सुप्रियो के सामने हार का सामना करना पड़ा।